Hey what's up guys this is Manish and I'm back with a brand new video on the channel So guys yarr मैंने कल video बनाई थी Video reading पर ही बनाई थी मतलब काइंड मास्टर से आप अपनी YouTube वीडियो कैसे edit कर सकते हैं तो उस वाली वीडियो मैंने आप लोग उसे पूछा था कि मैं Screen recording type की वीडियो जो आप लोग बनाते हैं तो उस पर आप लोगो video reading tutorial चाहिए तो आप लोग ने बहुत सारे comments करें जो पिछली वाली वीडियो थी यार उनके लिए थी जो एक mobile से दूसरे mobile की वीडियो बनाते है रिकॉर्ड करते हैं तो बहुत easily edit हो जाती जो इस टाइब की screen recording videos है वो थोड़ी सी hard होती है मतब इतनी भी नहीं होती बहुत मतब उसके comparison में थोड़ी सी hard होती है ठीक है तो चलो मैं आपको उताता हूँ आप लोग screen recording videos कैसे edit कर सकते हैं तो first of all आप लोग काइन master app install कर लेना play story या video के description से and आप लोगो plus के icon पे click करना है section ratio 9 का ratio select करना है और उसके बाद guys आप लोगों को क्या करना है media में जाना है जैसे मैं media में select कर रहा हूँ और backgrounds में जाना है तो यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे backgrounds मिल जाएंगे बट यार यह जो background से बहुत यूटीवर्स यूज़ करते है लगबग जो काइन master's edit करता है वो सारे लोग यह यूज़ करते है तो बट आप मेरी वीडियो देख रहे है तो मैं चाहता हूँ आप लोग कुछ लोगों से कुछ अलग करें ठीक है अधर लोगों से थोड़ा antique दिखें आप लोग इसलिए तो आप लोगों क्या करना है सबसे पहले आप लोगों को जाना है एक application के बारे में आपको 100% पताओगा मुझे पता है और नहीं पताओ तो यार वाई comment section में बताना आपको पता था की नी तो इस application का link भी आपको description में जाएगा या play store से download कर सकते हो जिसका नाम है pixabay तो यहाँ पे आप लोग बहुत सारे copyright free बिल्कुल copyright आपको tension नहीं रहेगा यहाँ पे तो आप लोग यहाँ से download कर सकते हैं जैसे आप लोग किसी भी type का background चाहते हैं तो यहाँ पे मैं background लिख रहा हूँ आप लोग कुसी भी type का चाहते हो वो लोग आप search कर सकते हो तो जैसे यहाँ पे आप लोग कोई भी एक अच्छे color का select कर सकते हो तो मैं काम करता हूँ यह वाला select कर लेता हूँ और मैं आपको बताऊंगा इसका benefit क्या है जब आप इस type के backgrounds यूज करते हैं तो यह download हो चुका है now हम लोग चलते हैं again kindmaster application में तो यह हमारी kindmaster application और इसमें हम आ जाते हैं तो यह kindmaster में मैं आ गया हूँ again media में जाता हूँ आप download वाले section में चले जाता हूँ और अब इसको add कर लेता हूँ ठीक है इसको add करने बाद guys आप लोगों को इसको select करना है और select करने बाद इस वाले option में जाना है इसको select करना है और यह equal के sign पे click कर देना है तो यह क्या होगा कि यह सारा select हो जाएगा एक जगे पे या फिर आप अपने हिसाब से यहाँ पे select कर सकते हैं कि कौन सा part आपको लेना है यह कम करना है तो आप लोग select कर सकते हैं ठीक है और फिर right के icon पे click कर देना है अब इसके length बढ़ा देनी है जितने भी आपकी minute की video हो तो यहां से आप length increase कर सकते हैं जितनी length करनी है और length increase करने बाद आप लोगों again शुरू में आ जाना है आप लोगों को layer में जाना है layer में जाने के बाद media में जाना है अब आप लोगों को क्या करना है इसकी यहाँ पे आप लोगों जो भी video record करी हुई है यानि कि screen record से record करिए उसको जाना है and इसको यहां पर folder open कर लेना है और आपकी जो भी एक video है उसको यहां से select कर लेना है तो जैसे आप लोग select करेंगे वो यहां पर आ जाएगी अब बहुत से लोग बोलेंगे भाई आप लोग चाहें तो मुबाइल फ्रेम एड़ कर सकते हैं बट मैं आप लोगों बता रहा हूँ वो क्यों नहीं एड़ करना चाहिए मुबाइल फ्रेम बिकोस यार देखो आज कल के जो अपने मुबाइल होते हैं वो थोड़े से साइज में बड़े होते हैं तो अगर आप इनको मुबाइल फ्रेम एड़ करेंगे तो इतना सा दिखेगा तो यार यूजर को प्राब्लम होगी और फिर आपकी वीडियोस पूरी नहीं देखेगा तो आप लोगों को ना फ्रेम एड़ नहीं करना फ्रेम का टाइम था यार जब फ्रेम चलते थे बटाब आप लोग नॉर्मली एड़ कर सकते हैं कोई ज़्यादा एड़िटिंग करने की जुरुत नहीं है और इतना आप लोगों कर लेना तो ये आपका थुड़ा बुद तो काम ने पड़ गया है अब आप लोगों क्या करना की जैसे कि अगर आप लोगों की वीडियो इतनी सी है ठीक है तो ये आप एक्स्ट्रा पार्ट यहां पर क्लिक करके यहां से रिमूव कर सकते हैं तो यह तो part होगे आपका extra यहाँ पर अगर आप लोग कुछ extra add करना चाहते हैं तो आप लोग मैं बताता हूँ कैसे क्या overlay में अगर आप लोग जाएंगे overlay क्या overlay area overlay है तो इसमें आप लोग get more वाले option में जाएंगे न तो यह सारी चीज़े आप लोगो को यहाँ से मिल जाएगी तो जैसे अगर आप लोग अपना intro देते हैं नाम के साथ तो यहाँ पर अपना intro वगेरा add कर सकते हैं यहाँ पर इसको आप लोगो को और भी चीज़े बता देता हूं जैसे handwriting में अगर आप लोग जाते हैं आप लोगो को इसके recording वीडियो में ठीक से समझाना होता बड़ आप लोग अपना hand click नहीं कर सकते हैं तो आप लोगो को arrow select कर लेना है color यहाँ से select कर लेना and जैसे आप लोग को एक चीज बता रहे हैं तो इसको यहाँ पर ले जाना है उसको select करने का आप लोगो को इसी को select करना यहाँ पर जाना है इस वाले option में इसको draw by stroke कर देना इसको erase by stroke कर देना तो यह कुछ इस टाइप से interface आप लोगों को show करने वाला है तो यह इस टाइप से आप लोग इसकी basic editing कर सकते हैं तो आप लोगों को समय रही request है कि भाई यहाँ पर आप लोग ना कुछ जादा editing मत करो screen recording में basic editing जो मैंने आपको बताई वही करोगे तो ठीक है जादा editing भी खराब होती है सुभूब आप लोगों को वीडियो पसंद आए हो वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो शेर करना ना भूलें मैं हमलता हम अपसे सी किसी amazing और interesting वीडियो के साथ तब तक लिए से तुने विट वनिश्वर्यू